हेलो दोस्तों, आज मैं आपको ये बुनाई बनाना सिखाऊँगी जो कि आप Kardigan में डाल सकते हैं। इसमें मैंने सैंपल के तौर से 31 फंदे डाले हुए हैं। 10 फंदों की ये बुनाई है, 10 बीच ये हैं और 10 इधर हैं और 5 मैंने किनारे पे ले रखे हैं, 5 ये इधर ले रखे हैं और 5 इधर किनारे पे ले सक ले रखे हैं। देखिए, वैसे आप एक एक रंग में भी डाल सकते हैं, ये मैं आपको दो रंग में डाल के बता रही हूँ। एक रंग मैंने डाल रखा है दो डिजाइन और तीसरा मैं आपको डाल के दिखा रही हूँ। किनारे पे हम दो फंदे, दो का एक बनाएंगे सीधा करके। ये हम दो का एक बना लिया है हमने। हम तीन फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन। तीन फंदे बुनने के बाद हमें धागा आगे करना है और हमें यहाँ पे जाली बनानी है। ये फंदा सीधा लेंगे ऐसे, ये धागा ऐसे बुनेंगे सीधा, ये जाली बन जाएगी एक। जब हमने धागा आगे किया है, धागा फिर अपना हम आगे करेंगे, फिर हम एक जाली और बनाएंगे, ऐसे लेंगे और इसको ऐसे बुन लेंगे। देखिए ये ये फंदा बीच का है और एक जाली इधर पड़ गई है हमारी, एक जाली इधर पड़ गई है। अब हम तीन फंदे तीन फंदे हमें सीधा बुनना है। एक हमारा ये हो चुका है, एक, दो और तीन। तीन फंदे हमारे सीधे हो गए हैं। अब हम एक फंदा निकाल के ये फंदा पहले पिरोएंगे और दूसरे वाला फंदा हम आगे ले लेंगे ऐसे। अब हम इन तीन को एक करेंगे। ये हमारा तीन का एक हो गया। तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन। तीन फंदे सीधे बुनने के बाद फिर हम जाली बनाएंगे। देखिए ध्यान से, धागा अपनी तरफ करेंगे और ऐसे सलाई फंदे में को ऐसे सलाई लाएंगे और ऐसे सीधा बुन लेंगे। फिर ये हमारी जाली बन जाएगी। धागा फिर अपनी तरफ करेंगे, एक फंदे की फिर हम जाली बनाएंगे। ये हमारी दो जाली बन गई। एक फंदा हम बुन चुके हैं, हमें यहाँ पे तीन फंदे बुननी हैं, एक, दो और ये हो गया हमारा तीन। फिर हम वही तीन का एक करेंगे, धागा निकालेंगे, पहला फंदा हम डालेंगे और दूसरा फंदा हम आगे डालेंगे पलट के, तीन का एक बना देंगे। ये बन गया हमारा तीन का एक।
तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन। बुनने के बाद फिर वही दो जाली डालेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, सिलाई में धागे में ऐसे सिलाई लाएँगे, फिर हम इसको ऐसे सीधा बुन लेंगे, धागा फिर अपनी तरफ़ करेंगे, फिर हम इसको सीधा बुन लेंगे, दो जाली बन जाएँगी हमारी। तीन हम सीधे बुनेंगे, एक, दो, लास्ट में फिर हम दो का एक करेंगे। देखिए, हमने यहाँ पे जाली बनाई है, यहाँ पे जाली बनाई है और यहाँ पे जाली बनाई है। घटाए हमने, एक बार यहाँ पे घटाई है, बीच में तीन का एक करा है, एक बार यहाँ पे तीन का एक करा है और एक एक फंदा हमने इधर किनारे पे घटा दिया है। हमारे फंदे पूरे हो गए हैं। उल्टी सिलाई हमारी पूरी उल्टी है, जैसे कि हम अपनी नॉर्मल करते हैं, इसमें हमें कुछ नहीं करना है, बस उल्टी हमें पूरी उल्टी फेरनी है। नीचे दो बुनाई डालने के बाद एक दूसरा कलर लगा लीजिए, या फिर आप एक एक का भी डाल सकते हैं। एक बुनाई डालने के बाद ये कलर लगा लो दूसरा, फिर उसके ऊपर नीचे वाला कलर लगा लो, या फिर दो दो बुनाई का भी कलर लगा लो, वो भी बड़ा अच्छा लगेगा Kardigan. ये देखिए हमारी उल्टी सिलाई पूरी उल्टी हो गई है। अब हमारी तीसरी सिलाई आ गई है। तीसरी सिलाई में फिर हम दो का एक करेंगे किनारे पे, ये दो का एक हो गया है। यहाँ पे हमारे फंदे कम होते चले जाएँगे। पहली बार हमने तीन फंदे बुने थे, अब की बार देखो दो का एक करने के बाद एक और दो। हमें जाली के ऊपर ये फंदे इधर इधर के फंदे हमारे बीच में आते चले जाएँगे। दो फंदे बुनने के बाद धागा आगे करेंगे और ऐसे जाली बनाएँगे। बीच में हमने एक फंदा बुना था, अब की बार हमारे तीन हो जाएँगे। ये तीन, एक पिछली जाली वाला, एक ये बीच वाला, दो और एक ये वाला, तीन हो गई देखो हमारी जाली के। अब फिर हम जाली डालेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे और ऐसे सीधा करके जाली बनाएँगे। जब हमने तीन फंदे बुने थे ना, अब हम दो फंदे बुनेंगे, एक और एक, दो, ऐसे करके बीच में धागा फंदा निकालेंगे, दूसरा फंदा पहले पिरोएंगे और तीन का एक करेंगे।
देखिए ऐसे बन जाएगा। दो फंदे बुनेंगे वही अपने, एक, दो। दो फंदे बुनने के बाद फिर हम जाली डालेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, ऐसे सीधा बुनेंगे। बीच में हमारे तीन आ गए हैं, तीन हो गए, धागा अपनी तरफ़ करेंगे और एक जाली डालेंगे, दो फंदे बुनेंगे फिर हम, एक और दो दो हो गए, दो धागे निकालेंगे, ऐसे एक फंद, एक फंदा इसमें डालेंगे, दूसरा फंदा हम सिलाई में डाल के ऐसे तीन का एक करेंगे। ये हो गए तीन का एक। हम दो फंदे बुनेंगे, एक और दो। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, जाली डालेंगे, एक, दो, तीन। तीन हो गए अब की बार। पहले एक था, अब तीन हो जाए, फिर पाँच हो जाएँगे अगली बार। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, जाली डालेंगे, एक और दो। लास्ट में दो का एक करेंगे। उल्टी सिलाई हमारी पूरी उल्टी है, इसमें हमें कुछ नहीं करना है। ये सीधी सीधी में ही बुनाई है, बस हमें जाली का ध्यान रखना है। एक बार जाली बनानी है और एक बार तीन का एक करना है। देखिए हमारी उल्टी सिलाई पूरी उल्टी हो गई। ये हमारी चौथी सिलाई चल रही है। अब हमारी पांचवी सिलाई आ गई है। दो का एक करेंगे वही किनारे पे, दो का एक करेंगे। अब की बार हम एक बुनेंगे बस। शुरू में हमने तीन बुने थे, तीसरी सिलाई में हमने दो बुने हैं और पांचवी सिलाई में हमने एक बुना है। एक बुनने के बाद जाली डालेंगे, धागा अपनी तरफ़ करके ऐसे जाली डालेंगे। शुरू में हमारी एक फंदा था बीच में, तीसरी सिलाई में पांच तीन फंदे हो गए थे और अब पांचवी सिलाई में हमारे सात फंदे हो जाएँगे। देखिए ये हो गए हमारे सात फंदे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सातवां फंदा हम जाली डालेंगे तो यहाँ पे बीच में सात हो जाएँगे। ऐसे जाली इधर बढ़ानी है। अब की बार हमें एक ही बुनना है। दो फंदे निकालेंगे, पहला फंदा बाद में बुनेंगे, डालेंगे और दूसरा फंदा ऐसे डाल लेंगे, तीन का एक बना देंगे हम।
ऐसे डोल बनती चली जाएगी ये। एक फंदा बुनेंगे, जाली डालेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छ और धागा आगे करेंगे, यहाँ पे जाली डालेंगे हम सात। ये देखो फंदा निकालेंगे, पहला फंदा डालेंगे और दूसरा फंदा हम बाद में डालेंगे। तीन का एक हो जाएगा। एक फंदा बुनेंगे, जाली डालेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे और यहाँ पे जाली डालेंगे। एक, दो, ये हो गई। यहाँ पे हम फिर जाली डालेंगे, धागा अपनी तरफ़ करके, ये हो गया सीधा, और दो का एक कर देंगे किनारे पे। देखिए हमारी ऐसी जाली डलती जा रही है। उल्टी सिलाई हम उल्टी बुनेंगे। ये हमारी छठी सिलाई चल रही है। आठ सिलाई की ये बुनाई है। उल्टी सिलाई हमारी पूरी उल्टी है, इसमें हमें कुछ नहीं करना है। आई बार हमें उल्टी सिलाई अपनी उल्टी ही फेरनी है। देखिए हमारी उल्टी सिलाई फिर गई है। छह सिलाई हो गई हैं। देखिए ये अब हमारा एक दो फंदे रह गए हैं, यहाँ पे हम दो का एक कर देंगे। हम जाली डालेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, ऐसे जाली डल जाएगी। ये डल गई हमारी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। अब की बार हमारे नौ फंदे हो जाएँगे। यहाँ पे धागा अपनी तरफ़ करेंगे, अब की बार कोई बुनेंगे नहीं। ये वाली डोला हमारी फंदे ख़त्म हो गई हैं। फंदा निकालेंगे, दूसरा फंदा पहले फिर डालेंगे और तीन का एक बनाएँगे। ये देखिए हमारी जाली भी डल गई और तीन का एक भी हो गया। धागा अपनी तरफ़ करेंगे और हम जाली डालेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और नौवा फंदा हमारा ये जाली का हो जाएगा। ये फंदा धागा इधर करेंगे, फंदा निकाल के दूसरा फंदा पहले पिरोएँगे तीन का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ़ करेंगे और जाली डालेंगे। ये हमारे नौ फंदे हो गए। धागा अपनी तरफ़ करके यहाँ पे दो का एक कर देंगे। देखिए, सातवीं सिलाई में हमने बुनाई डाली थी। हमारी ये बुनाई पूरी हो गई है। उल्टी सिलाई हमारी पूरी उल्टी है, जो मैं कर चुकी हूँ। और हमारी नौवीं सिलाई अब ये चल रही है। ये धारी डालेंगे हम। बुनाई तो हमारी पूरी हो गई। ये वाली धारी हम इसी कलर से डालेंगे। सीधा बुनेंगे। बस दो सिलाई हमें सीधी पूरी सीधी करनी है ताकि हमारी ये वाली धारी डल जाए। उल्टी सिलाई भी हमें इसमें सीधी करनी है। ये देखिए सीधी सिलाई हमारी पूरी होने वाली है। हमें ये पूरी सीधी सीधी करनी है। इधर से भी सीधी करनी है और उधर से भी सीधी करनी है। ये सीधी हो गई है। दस सिलाई की हमारी ये बुनाई है। उल्टी सिलाई इसमें हमें सीधी करनी है ताकि उधर एक डोल बन जाए। इस सीधी सिलाई हमें, सीधी सिलाई हमारी उल्टी सिलाई को हमें सीधा बुनना है उल्टी में। आए बार तो हमने उल्टी सिलाई उल्टी करी है और इस बार हम उल्टी सिलाई को हमें सीधा बुनना है। ये देखिए हमारी सिलाई पूरी हो गई है। ये डल गई हमारी धारी, ये हमारी धारी डल चुकी है। ये देखिए बुनाई हमारी पूरी हो गई है। अब हम कलर चेंज करेंगे, ये वाला कलर चेंज करेंगे। कलर चेंज करके मैं आपको एक बार बता देती हूँ। हम वो ये अपना फंदा घटाएँगे शुरू में, बुनाई मैं फिर से आपको बुनाई एक बार रिपीट कराती हूँ।
देखिए, एक बार हम यहाँ पे दो का एक करेंगे, तीन फंदे बुनेंगे, एक, दो और तीन। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक जाली बनाएँगे, ये एक जाली बन गई, धागा अपनी तरफ़ करेंगे और एक जाली फिर से बनाएँगे, तीन फंदे बुनेंगे, एक, दो और तीन। एक बार घटाने का भी देख लीजिए, एक एक फंदा निकालेंगे और ये धागा ऐसे पिरो के इन तीन का हम एक कर देंगे। ये देखिए, तीन तीन फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन। तीन फंदे बुनने के बाद फिर अपनी वही दो जाली डालेंगे, ऐसे एक धागा अपनी तरफ़ करेंगे, फिर अपना यहाँ पे एक जाली डालेंगे, तीन फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन, और फंदा निकाल के इनका तीन का एक करेंगे, ये ऐसे डाल के इसमें तीन का एक करेंगे, तीन फंदे फिर से बुनेंगे, एक, दो और तीन। जाली डालेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक जाली डालेंगे, धागा अपनी तरफ़ करके फिर एक जाली डालेंगे, दो फंदे बुनेंगे और दो का एक कर देंगे। ये देखिए हमारा ऐसे कलर चेंज हो जाएगा और जो कि ये हमारी बुनाई ऐसे लगेगी।